नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सीमा कंवर। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से कीवी के बागीचे से। और जो आपको फलों से लथपथ दिखते थे अगस्त सितंबर में, तो वो देखिए आजकल विंटर्स में क्या हालत है आजकल। तो इसकी प्रूनिंग हो चुकी है, मतलब कि इसकी कटाई छटाई जो सभी लोग अपने अपने बागीचे की खुद ही करते हैं, मैक्सिमम सभी लोग अपने आप ही करते हैं हमारे गांव में। तो ये देखिए आप कितना खूबसूरत लगा है अभी, इसको अच्छे से चूना कर दिया है। और चूना करने का क्या फ़ायदा है, ये खूबसूरत तो दिख ही रहे हैं पेड़, साथ में दीमक फंगस जो माइट लगती है उससे इसका बचाव होता है। तो जी ये देखिए आजकल हमारे जो कीवी का बगीचा है, हमारे फैमिली वालों का ही है ये। पहले भी मैंने आपको दिखाया था, फलों से लथपथ था ये, कितना अच्छा फ्रूट था इसमें। तो आजकल देखिए आप, और एकदम शांत बिल्कुल, क्योंकि अभी फल नहीं है इसमें लगा हुआ कुछ भी, पत्ते सब झड़ गए हैं। पूरा बगीचा देखिए आप। और इसके अभी तौलिए बनाने बाकी है, अभी सिर्फ इसमें चूना हुआ है, जो चूने में नीला थोथा मिला के करते हैं ना इसमें, वो अभी हुआ है। और ये देखिए इसका तौलिया बनेगा अभी, और एक एक किल्टा पड़ेगा इसमें पूरा गोबर का। और आजकल ही इसकी अब बहुत ज़्यादा केयर करनी होती है सर्दियों में दोस्तों, क्योंकि आजकल हम इनका ख्याल रखेंगे तो गर्मी बरसात में ये हमारा ख्याल रखेंगे। गिव एंड टेक वाला काम है मतलब कि। तो आजकल इनकी बहुत ही ज़्यादा केयर करनी होती है, अच्छे से इसमें खाद गोबर इसमें चूना करना होता है सर्दियों में। और देखिए आप पत्ते एकदम झड़ गए हैं, अभी आएंगे जब बसंत ऋतु जैसे ही आएगी तो देखना फिर से हरा भरा होगा बागीचा हमारा। और अगस्त में फिर से इसमें आपको फलों से लथपथ दिखेगा एकदम ये पूरा बगीचा। और अभी इसमें काम बहुत बचा हुआ है करने को, इसकी तौलिए बनेंगे और इसमें गोबर डलेगा। तो गाइज वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर कीजिएगा, और मेरा फेसबुक पेज सीमा कंवर को भी फॉलो कीजिएगा, और YouTube channel the Kanwar family तो आपको पता ही है। तो ऐसे ही आपको पहाड़ी लाइफस्टाइल की वीडियो देखने को मिलेगी। और चैनल पर आप पहली बार आए हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो गाइज़ ये देखिए इसमें लोहे के एंगल लगे हैं जो पत्तों और फल में बिल्कुल भी नहीं दिखते हैं। और जो ये है देखिए इधर पतली पतली तारें हैं, जो जाला बना हुआ है इस तरीके से, ये देखिए, क्योंकि जब फल लगता है ना तो ये नीचे झुक जाते हैं बिल्कुल ही। तो ये देखिए इस तरीके से इसमें बने हैं, पूरे में क्रॉसिंग में बनाया है जाला। और पूरा बगीचा आप देखिए गौर से।
अभी बहुत ही देखिए इसमें पूरे में दिखेगा आपको जो तारे हैं उसका जाल बिछा हुआ दिखेगा। तो दोस्तों इसमें वन टाइम इन्वेस्टमेंट होता है, एक बार शुरू में खर्चा आता है इसमें, जैसे लोहे का जो भी आप जाला बनाएंगे और प्लांट लगाएंगे और उसके बाद ये बस आपको 5-6 साल बाद और 10 साल बाद और ज़्यादा आपको मतलब पैसा देना फिर शुरू कर देगा ये आपको, क्योंकि एक बार जब लोहे का जाला पूरा बन गया है, लोहा और ये लोहे के एंगल और उसके ऊपर बिछेगी ये तारें, पतली पतली तारों का जाल बिछता है। तो क्योंकि ये नहीं तो इसमें फल बहुत ज़्यादा लगता है ना, तो ये तभी लोड लेगा जब ये जाला इस तरीके से बना होगा, तो फलों को तभी ये संभाल पाएगा पूरा जाला, नहीं तो ये टहनियाँ बिल्कुल नीचे झुक जाती है फिर, और इसका टूटने का भी डर रहता है। तो अंगूर की बेल की तरह ही ये गाइस फैलती है इसकी बेलें, और मैंने पहले भी डाली है यूट्यूब में भी और फेसबुक में भी, आप मेरी वीडियो देख सकते हैं डिटेल में, उसमें सब कुछ मैंने बताया है कि कहाँ से प्लांट मिलते हैं और आप कब किस मौसम में लगा सकते हैं। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिएगा। मिलते हैं न्यू ब्लॉग में, till then bye bye, take care, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।